दोस्तों नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube channel Experttutorial में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हम बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र की जो MCQs हैं इसकी कुछ वीडियो हम आपको पहले दे चुके हैं, आज हम इसके आगे पढ़ेंगे। और दोस्तों हम यहाँ पर संबंधित टॉपिक को क्लियर करते हुए चलेंगे, प्रश्न तो आपको कराएंगे ही, उसके चारों ऑप्शन जो होते हैं वो सभी क्लियर करते हुए चलेंगे, जिससे ये होगा कि आपके जितने भी संभावित प्रश्न और बन सकते हैं वो भी आप बनाना सीख जाएंगे, टॉपिक भी आपका क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों आप यहाँ पर ये जो टेबल देख रहे हैं, अगर कुछ कॉपी में इस तरह से बना लेंगे 1 2 3 4 जितने भी प्रश्न हैं और उसका आंसर आप यहाँ पर लिखते हुए चलेंगे, तो इससे ये होगा आप हमारी वीडियो देखने के बाद आप ये देख पाएंगे कितने आप सही कर रहे हैं, क्योंकि हम आपसे भी पूछेंगे, मौका हम आपको देंगे जिससे कि आप भी जज करेंगे कि कितने क्वेश्चन आप कर पा रहे हैं। ठीक है, कितने आपके क्वेश्चन सही होते हैं, तो ये आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, फिर हम देर न करते हुए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये चौहत्तरवां क्वेश्चन है। इससे पहले हम आपको जो 73 प्रश्न है ये आपको पहली, दूसरी और तीसरी तीन वीडियो के माध्यम से आपको दे चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो इसको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर हमने अच्छा एक्सप्लेन किया है। जितने भी संभावित प्रश्न बन सकते हैं वो भी हमने आपको वहाँ पर बना के दिखाए हैं, टॉपिक क्लियर है। और दोस्तों यहाँ पर अब हम इसे पढ़ेंगे तो आप देख पाएंगे कि हम चारों ऑप्शन भी बताएंगे कि आखिर इनका, इनको बोलते क्या हैं। जैसे ये तो लिखा हुआ है यहाँ पर डिसलेक्सिया मुख्यतः की समस्या से संबंधित है, यानी डिसलेक्सिया जो है वो किससे संबंधित है, ये कौन सा विकार है। तो दोस्तों हम लोग जो अधिगम अक्षमताएं पढ़ते हैं उस टॉपिक के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो अगर इसका आंसर देखें तो इसमें लिखा हुआ है आ वाला जो ऑप्शन है वो है पढ़ने की समस्या, और बा है लिखने से संबंधित, और सा है बोलने से संबंधित, और दा है बोलने और सुनने से संबंधित। तो दोस्तों इसका आंसर है, आपको पता होगा, ये मैक्सिमम हमारे साथी जो है सही ही करते हैं, ये गलत नहीं होता है। तो डिसलेक्सिया जो है ये हमारा पठन विकार है, यानी पठन विकार है, पढ़ने से संबंधित है। अच्छा दोस्तों एक बात और मैं बता दूं, यहाँ पर ये लेखन जो है यानी लेखन, लेखन विकार जो होता है ये इसको हम लोग डिसग्राफिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? डिसग्राफिया। ठीक है। और दोस्तों बोलने और सुनने से संबंधित समस्या है, इसको हम डिस्फोनिया बोलते हैं। ठीक है, डिस्फोनिया। अब हम ये जितने भी हमारे विकार हैं, अक्षमताएं हैं, इनके सबकी एक वीडियो हम आपको देंगे, उसे देखिएगा क्योंकि और भी हैं। ठीक है, जैसे डिस्कैलकुलिया है, गणित से संबंधित समस्या है, तो हालांकि इसका जो आंसर है, इसका आंसर है तो इसका आंसर है आपका पठन विकार। ठीक है, तो यह वाला पठन विकार इसका आंसर होगा। और नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है ये लिखा है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 75, इसमें लिखा हुआ है प्राथमिक स्तर के बच्चों का आकलन करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है। इसके अगर ऑप्शन पढ़ेंगे तो इसमें लिखा हुआ है, पहला ऑप्शन है योगात्मक कार्य, दूसरा है पोर्टफोलियो, सा है आवधिक परीक्षाएं और द है गृह कार्य। दोस्तों यहाँ पर जो गृह कार्य है ये वो है जो आप होमवर्क बच्चों को घर पे करने के लिए देते हैं। आवधिक परीक्षाएं हैं ये आपके तिमाही और जो हमारी छमाही होती हैं। लेकिन आपको यहाँ पर एक बात मैं आपको ऐसी बता दूं, चाहे आप बीटीसी के हों या डीएलएड के, सीटीटी के हों या Supertet के, जब हम किसी बच्चे का आकलन करते हैं तो उसको आकलन करने का सबसे अच्छा तरीका आंख बंद करके आप लगा दिया करो पोर्टफोलियो। ये आप ध्यान रखना, पोर्टफोलियो हमेशा सही होगा। हालांकि जो ऑप्शन है यहाँ पर अगर आप देखेंगे, आप जिस किसी भी बुक में पढ़ रहे हैं तो कहीं-कहीं पर गृह कार्य भी दिया हुआ है, लेकिन हमारे हिसाब से ये सही नहीं है। गृह कार्य ये होता है, हो सकता है उसके यहाँ भैया बहन ने भी उसको आंसर बता दिया हो, तो दोस्तों ये वाला तो नहीं होगा। तो इसका आंसर कौन सा है दोस्तों? इसका जो आंसर है वो है पोर्टफोलियो। और मैंने आपको एक ट्रिक भी बताई है, जहाँ भी पूछा जाए आकलन का सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ तरीका कौन सा है, तो दोस्तों आप कौन सा लगाएंगे? ये पोर्टफोलियो लगाएंगे। किसी भी, चाहे हायर एग्जाम के हों, चाहे आप लोअर एग्जाम के हों, चाहे आप बीटीसी के हों, डीएलएड के हों या आप सुपर टीटी या टीटी के हों, क्योंकि यही सही रहता है। आप आंख बंद करके लगा दीजिएगा, ठीक है। ये आपका हमेशा 100% सही जाता है, यही सही है, आंसर भी इसी का ये मैं ये कह रहा हूँ सही है, लेकिन मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आप समय बचाने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं कि आप न पढ़ें और इसी को लगा दें, ठीक है दोस्तों। ये लिखा हुआ है नेक्स्ट, किसी अवर्गीकृत प्रदत्त में सबसे अधिक बार आने वाली संख्या कहलाती है, ठीक है। अब ये आपको जैसे मान लीजिए कोई सीरीज दी है 1 2 4 5 2 3 5 2 7 2। अब ये कह रहे हैं ये एक कुछ डाटा दिया हुआ है, ये वर्गीकृत नहीं है, यानी ये क्लासीफाइड नहीं है, ठीक है। तो ये जो डाटा दिया हुआ है और इस डाटा में कोई ऐसा संख्या है जो बार बार आई है। आप देखेंगे यहाँ पर दो जो है वो कई बार आई है, यानी कितने बार आई है, 1 2 3 4। जब दोस्तों कोई ऐसी संख्या जो बार बार आती है, यानी जिसकी बारंबारता अधिक रहती है, तो वो क्या कहलाती है? तो ये क्या कहलाती है दोस्तों? ये कहलाती है हमारी बहुलक, यानी जो बार बार आए, ठीक है दोस्तों। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 77 की ओर। थॉर्नडाइक ने बुद्धि कितने प्रकार की बताई है, यानी बुद्धि के कितने प्रकार बताए हैं। तो दोस्तों हमारे थॉर्नडाइक हैं, हम लोग अब तक इनको सीखने के जो सिद्धांत हैं इसके नाम से पढ़ते हैं, ठीक है। इन्होंने एक बुद्धि का भी सिद्धांत दिया था। दोस्तों बुद्धि का जो सिद्धांत दिया था, इनका जो सिद्धांत था उसका नाम था बहुतत्व सिद्धांत या बहुखंड सिद्धांत हम लोग कह सकते हैं। जो बहुतत्व सिद्धांत है या बहुखंड सिद्धांत जो है वो उसमें इन्होंने जो बुद्धि बताई थी वो दोस्तों तीन तरह की बुद्धि बताई थी, ठीक है। तीन तरह की बुद्धि कौन सी थी? वो एक थी मूर्त बुद्धि, और अमूर्त, ठीक है, और हमारी जो तीसरी थी वो थी सामाजिक बुद्धि। कौन सी? सामाजिक बुद्धि, ठीक है। तो इन्हें कितने प्रकार बताए थे? तीन प्रकार बताए थे। थॉर्नडाइक ने तीन प्रकार की बुद्धि बताई है। अब आपको थोड़ा सा मैं बता दूं, ये मूर्त बुद्धि कौन सी थी? जब कोई व्यक्ति अपनी बुद्धि का प्रयोग उन चीज़ों पर करता है जो मूर्त रूप से दिखाई देती हैं, जैसे कुर्सी रखी हुई है, टेबल रखी हुई है, मोबाइल रखा हुआ है, या जो भी है, जो चीज़, उन चीज़ों पर बुद्धि का प्रयोग जो मूर्त रूप से दिखाई देती है तो मूर्त बुद्धि कहलाती है। अब जब बुद्धि का प्रयोग उन चीज़ों पर करे जो दिखाई ना दे, जैसे डॉक्टर होता है, नब्ज पकड़कर क्या बता रहा है, पता नहीं क्या बताने वाला है, लेखक है, कवि है, इनकी क्या है, मूर्त बुद्धि है, ठीक है। यानी ये जो सोचते हैं, जो थिंक करते हैं, वो हमें नहीं पता इनके माइंड में क्या चल रहा है, ठीक। जोशी है, ठीक है, दार्शनिक लोग हो गए, तो इनकी बुद्धि कैसी है, अमूर्त बुद्धि होगी, ठीक है दोस्तों। अगर मैंने मूर्त बोल दिया है तो सॉरी, ठीक। अब दोस्तों ये सामाजिक बुद्धि यानी वे लोग इसके अंतर्गत आते हैं, उनकी बुद्धि सामाजिक बुद्धि कहलाती है, जो समाज के साथ जल्दी घुल मिल जाते हैं, जल्दी तालमेल बिठा लेते हैं। इसमें कौन कौन से आ जाएंगे, हमारे एजेंट आ जाएंगे, ठीक है, अब टेलीकॉलर्स आ जाएंगे, रेडियो जॉकी आ जाएंगे, पत्रकार आ जाएंगे हमारे। और दोस्तों आप देखेंगे तो आ, क्या होता है, जो नेता लोग होते हैं, जो स्पीच बोलते हैं, देते हैं, तो आपसे बहुत जल्दी वो संबंध बना लेते हैं, ठीक है। तो ये जो आते हैं ये सामाजिक बुद्धि में आते हैं, जो आपके साथ बहुत जल्दी तालमेल बिठा लें, ये समाज के साथ बहुत जल्दी एडजस्टमेंट बिठा लेते हैं, वो सामाजिक बुद्धि वाले कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए, फिर मैं बता दे रहा हूँ, मूर्त बुद्धि के अंतर्गत वो लोग आते हैं जो अपनी संज्ञानात्मक क्रियाओं का प्रयोग मूर्त चीज़ों पर करते हैं, यहाँ पर संज्ञानात्मक क्रियाओं क्रियाओं का प्रयोग अमूर्त चीज़ों पर करते हैं, और यहाँ पर समाज के साथ मिलजुल कर कार्य करते हैं या उनके साथ अच्छे से तालमेल बिठा लेते हैं, वो कौन से होते हैं, मूर्त बुद्धि वाले होते हैं, ठीक है। तब आप समझ गए बुद्धि के कितने प्रकार बताए दोस्तों, तीन प्रकार बताए हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारा जो होगा वो है बुद्धि परीक्षण इकाई के जनक कौन है। अब बुद्धि परीक्षण इकाई के दोस्तों जनक हैं। अब आपको हम आपको बताएंगे यहाँ पर कुछ यूनिक बात। हालांकि इसके अगर आंसर की बात करें तो हमारे साथी जो हैं वो एकदम हंड्रेड परसेंट जो आंसर देते हैं और सही देते हैं, वो कौन सा आंसर है, वो है बिने, अल्फ्रेड बिने। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात है, यहाँ पर ये लिखा है बुद्धि परीक्षण इकाई के जनक। अगर यहाँ पर आंसर आ जाए सर्वप्रथम बुद्धि का परीक्षण किसने किया या सर्वप्रथम बुद्धि का मापन किसने किया, ठीक है। अब हम उस चीज को इसलिए यहाँ पर छेड़ रहे हैं, इसलिए आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं कि हो सकता है आपके दिमाग में बिने बैठा हो और प्रश्न को कुछ अलग तरीके से पूछ लिया जाए, ठीक है। चलिए थोड़ा सा डिस्कस करते हैं दोस्तों। अगर यहाँ पर लिखा होता बुद्धि का परीक्षण सर्वप्रथम किसने किया, हम जनक की बात नहीं कह रहे हैं। अब आप कहेंगे जब जिसने किया होगा तो वही जनक होगा। अब हम लॉजिक आपको बताएंगे कि उनको जनक क्यों नहीं मानते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो बुद्धि का प्रयोग किया था, यानी बुद्धि का जो मापन किया था, वो दोस्तों अट्ठारह सौ में किया था। कब किया था? अठारह सौ पचासी। वो कौन थे? वो थे सर फ्रांसिस गाल्टन। कौन थे दोस्तों? सर फ्रांसिस गाल्टन ने अठारह सौ पचासी में सबसे पहले किया था। अब आप कहेंगे जब इन्होंने किया था तो ये जनक क्यों नहीं हुए? अब हम ये भी बताते हैं दोस्तों, इन्होंने जो बुद्धि का मापन किया था उन्होंने शारीरिक आयु को आधार बनाया था। किसको? शारीरिक आयु को। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा गलत लिख गया है ये शारीरिक, मैं जरा सही कर दूं। शारीरिक आयु को आधार बनाया था। अब कैसे? जैसे मान लीजिए एक बच्चा दस वर्ष का है, एक बच्चा पंद्रह वर्ष का है, तो इनके अनुसार क्या था, जिसकी आयु ज़्यादा है वो बुद्धि उसकी तेज होगी। तो ये जो देखा जाए, अगर वर्तमान में देखा जाए तो ये क्या हुआ कि आजकल दस वर्ष का बच्चा जो है बहुत ज़्यादा होशियार होता है पंद्रह वर्ष के बच्चे की तुलना में। अगर कुछ कुछ कंडीशन में, हम ये नहीं कह सकते, हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमेशा पंद्रह वर्ष का बच्चा तेज होता है या दस वर्ष का बच्चा, लेकिन आजकल जिसकी शिक्षा दीक्षा अच्छी हो जाए, जो अच्छे सम, समाज में अच्छे परिवेश में पल बढ़ जाए, ठीक है, उसका वातावरण चेंज कर दिया जाए, तो उसकी बौद्धिक क्षमता जो है वो दस वर्ष के बच्चे की तेज हो जाएगी तुलना में पंद्रह वर्ष के बच्चे। तो इन्होंने शारीरिक आयु को आधार बनाया था, जो सर्वथा सर्वदा सही नहीं रहता है। ठीक है, कहीं कहीं पर इनका ये जो जो कॉन्सेप्ट था वो कहीं पर फेल हुआ, इसलिए इनको नकार दिया गया। फिर हमारे जो एक आए थे विनय, उन्होंने क्या किया, सन 1905 में, सन 1905 में इनको एक कार्य सौंपा गया था इनके विश्वविद्यालय के द्वारा कि आप बच्चों को अलग-अलग कीजिए, यानी बौद्धिक क्षमता के अनुसार इनको बांटिए। तो उन्होंने मूढ़, मूढ़ बुद्धि, मूर्ख बुद्धि और हीन बुद्धि तीन में बांटा था। ठीक है, इसे आप जब हम बुद्धि परीक्षण जो पढ़ाएंगे आपको तो वहाँ पर अच्छे से बताएंगे, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं, बुद्धि ने जो विनय ने जो कॉन्सेप्ट दिया था वो बनाया था इन्होंने मानसिक आयु को आधार बनाया था। किस, किसको ये इन्होंने बनाया था? आ, मानसिक आयु को। ठीक है दोस्तों, ये मानसिक आयु। अब मानसिक आयु कैसे निकाली जाती थी? ये कुछ प्रश्नों के आधार पर, प्रश्नों के आधार पर निकाली जाती थी। तो ये जो कॉन्सेप्ट इनका था, ये कॉन्सेप्ट दोस्तों कैसा, ये था वैज्ञानिक दृष्टिकोण। कैसा था? वैज्ञानिक, जो हर जगह, ठीक है, ये वैज्ञानिक दृष्टिकोण था। तो ये वाला अधिक प्रचलन में रहा और इनका, ठीक है, प्रभावशाली भी रहा। ठीक, अब दोस्तों इसीलिए इनको बिने को, किसको? बिने को बुद्धि का जन्मदाता, बुद्धि के जनक भी कहते हैं, बुद्धि परीक्षण इकाई का जनक भी कहते हैं। अब आप थोड़ा सा आपके दिमाग में आया होगा कि मानसिक आयु कैसे निकाली जाएगी। मानसिक आयु तो मैं आपको बता दूं, एक बच्चा तीन वर्ष का, एक बच्चा पाँच वर्ष का, एक बच्चा सात वर्ष का है। तीन वर्ष के बच्चे के लिए कुछ प्रश्न बनाए गए थे जो तीन वर्ष का बच्चा आंसर दे सकता है, और कुछ प्रश्न ऐसे बनाए गए थे जो पाँच वर्ष का आंसर दे सकता है, और कुछ प्रश्न ऐसे बनाए गए थे जो सात वर्ष का बच्चा आंसर दे सकता है। अगर पाँच वर्ष का बच्चा सात वर्ष के प्रश्नों का जवाब दे सकता है तो यहाँ पर क्या होगा, शारीरिक आयु तो पाँच हो गई उसकी, लेकिन मानसिक आयु उसकी सात वर्ष हो गई। तो ये बच्चा कैसा कहलाएगा, ये तीव्र बुद्धि का कहलाएगा अगर ये सात वर्ष के आयु के, के लिए जो बच्चे के लिए प्रश्न बने हुए उनका आंसर देता है। अगर पाँच वर्ष की आयु का बच्चा तीन वर्ष की आयु के प्रश्न दे, दे पाता है, यानी तीन अपनी आयु के बराबर प्रश्न नहीं दे पाता, यानी जो उसके लिए प्रश्न बने हुए हैं उसको ये कठिन लगते हैं, और तीन वर्ष की आयु के बच्चे के लिए जो प्रश्न बने हैं उनको दे पाता है, तो हम इसको पिछड़ी बुद्धि वाला कहेंगे। ऐसा कहेंगे ये बच्चा पढ़ने में, कहने का मतलब बौद्धिक लेवल, बौद्धिक स्तर इसका कमजोर है। ठीक है दोस्तों, तो ये इनका जो दृष्टिकोण था ये वैज्ञानिक था, तो इसीलिए इनको हम लोग बुद्धि परीक्षण इकाई के जनक कहते हैं। अब दूसरी बात दोस्तों, हमारा प्रश्न तो यहाँ पर क्लियर हो गया, लेकिन अब हम आपको बता दें हम कोहलर को कहाँ पढ़ा था दोस्तों, ये हमने अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में पढ़ा था। फ्रोवेल को हमने कहाँ पढ़ा था, फ्रोवेल को दोस्तों हमने खेल विधि में पढ़ा होगा, और दोस्तों हमने किंडरगार्टन जो विधि है यानी बच्चों को पढ़ाने की जो तरीका है हमने वहाँ पढ़ा होगा, और दोस्तों कोहलबर्ग हमने नैतिक विकास के सिद्धांत में पढ़ा होगा। अगर मैं इसलिए बता रहा हूं कि यहाँ कोल, यहाँ पर भी बहुत से, मैंने कहा नहीं अभी एक हम लोग करेंगे तो बहुत सारे प्रश्न आपको बताते हुए चलेंगे। चलिए दोस्तों फिर हम आगे चलते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो 79 हमारा जो प्रश्न है ये वाला, ये है समूह कारक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है। समूह कारक सिद्धांत। अच्छा, ये जो तीन नीचे इन्होंने ऑप्शन दिए हुए हैं, अगर मैं आपको बताऊं, अगर मैं इस प्रश्न को बनाता तो यहाँ पर क्या होता, यहाँ पर जो नाम मैं लेता वो बुद्धि के सिद्धांत जिन्होंने दिए हैं उनके नाम लेता। इन्होंने ये तीन जो नाम लिए हैं ये बुद्धि से संबंधित है ही नहीं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ नहीं है, नैतिक विकास का संबंध तो बुद्धि से ही है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ जो बुद्धि के सिद्धांतों से संबंधित जब हम लोग मनोवैज्ञानिकों को पढ़ते हैं, जैसे स्पीयरमैन को पढ़ते हैं, थॉर्नडाइक को पढ़ते हैं, ठीक है, और जेपी गिलफर्ड को गिलफर्ड को पढ़ते हैं, और हम लोग थॉम्सन को पढ़ते हैं, यहाँ पर वो नाम लाने चाहिए थे, इन्होंने ये दे दिया। चलिए कोई बात नहीं, जैसा भी है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर समूह कारक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो दोस्तों ये जो नाम है ये हमारे कौन है, थर्स्टन है। कौन है दोस्तों, थर्स्टन है। और दोस्तों ये समूह कारक सिद्धांत जो है इसको हम लोग सेवन पी एम ए के नाम से भी जानते हैं। सात प्राथमिक मानसिक योग्यताएं, सात के बाद एक हमने मौखिक बुद्धि जोड़ करके, हालांकि आठ हो गई हैं, लेकिन हम लोग जानते कैसे हैं, सात प्राथमिक मानसिक योग्यताएं, ठीक है। तो दोस्तों समूह कारक सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं वो कौन है, थर्स्टन हैं। अभी हमने बताया था कोहलबर्ग को कहाँ पढ़ा था दोस्तों, ये हमने नैतिक विकास में पढ़ा था। कोहलर को कहाँ पढ़ा था, वही वाले इन्होंने लिख दिए हैं। हालांकि प्रश्न बनाने से मतलब है, ऑप्शन कैसे दे रहे हैं इससे मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ पर अगर इन्होंने तीन जो ऑप्शन दिए थे ये वाले, ये जो आंसर इन्होंने दिए थे ऑप्शन, ये अगर बुद्धि के सिद्धांतों से संबंधित होते तब आप ज़्यादा कंफ्यूजन में पड़ जाते, ठीक है। हालांकि अगर इस तरह से आ गया तो आपके लिए ये कैसा हो जाएगा, ये सरल हो जाएगा। कभी भी आप ऐसे रेफर मत कीजिएगा कि इससे हम पढ़ लें तो यही आ जाएगा। आप लोग समझते हुए पढ़ेंगे तो आपको और मज़ा आएगा पढ़ने में, कोई भी प्रश्न आप हल करने की एबिलिटी आपके अंदर आ जाएगी। चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर है 80, क्या लिखा है? बुद्धि सीखने की योग्यता है, कथन किसका है? बुद्धि सीखने की योग्यता है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों यहाँ पर जो आंसर आएगा तो यह है बकिंघम, और आंसर भी इनका बकिंघम ही है, ठीक है। और ये जो ऑप्शन है, अब मैंने आपसे कहा था कि जो कुछ कथन होते हैं तो उनको आप एज it is याद करने की कोशिश करें, हालांकि रटना ही कह सकते हैं हम लोग हैं, ठीक है। तो इनकी ट्रिक हम अक्सर पहली वाली वीडियो में भी बताते चले आए कि बाद में देंगे, जितनी संभवता बन सकेगी हम आपको देंगे। तो दोस्तों ये तो आपको याद करना होगा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। इक्यासी, क्वेश्चन नंबर इक्यासी, पिछड़े बालक वे हैं, कौन है? जिनके सीखने की गति धीमी है, तो ये वाला भी सही है। बा वाला ऑप्शन है जिनकी बुद्धि लब्धि या बुद्धि उपलब्धि स्तर कैसा है, 80 से 90 के बीच है, तो ये वाला भी सही है। जो मानसिक रूप से अस्वस्थ और असमायोजित हैं, तो वो भी सही है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा हमारा डी वाला आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। अब दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता दूं कि हमारा जो 90 से 110 जो होता है, ठीक है, ये आईक्यू लेवल जो होता है ये औसत होता है। कैसा होता है? औसत, जिसको हम सामान्य बोलते हैं। और इससे कम वाला यानी 80 से 90 वाला जो होता है ये हमारा पिछड़े कहलाते हैं। और इससे भी नीचे चले जाइए आप 70 से 80, 70 से 80, तो आपको यहाँ पर कहीं कहीं पर लिखा मिलेगा कि ये कौन सी है, सीमा रेखा, सीमा रेखा लिखा होगा इस तरह से। और हमारा जो 60 से 70 है, 60 से 70, और हालांकि अब यहाँ पे लेंगे तो 75 तक ले लेंगे हम लोग, 75 तक। तो ये वाले जो हमारे बच्चे होते हैं, ये वाले, ये हम लोग मंद बुद्धि बोलते हैं। कौन से? मंद बुद्धि बच्चे कहते हैं, ठीक है। और पूरी टेबल तो जो हमारी जो बनाई हुई थी, पूरी टेबल जो दी है वो दोस्तों दी गई है सन 1916 में टर्मन के द्वारा। आप लोग जब कभी पढ़ें तो टर्मन की ही टेबल पढ़ें, और हम आपको जब बुद्धि का चैप्टर पढ़ाएंगे तो उसमें टर्मन की टेबल ये वाली कंप्लीट सिखाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों हम आगे चलते हैं। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है के कारण प्रतिभाशालिता होती है। वो क्या है ऐसा जिसके कारण बच्चे के अंदर प्रतिभाशालिता होती है, जिसकी वजह से बच्चे प्रतिभाशाली हो जाते हैं? ये कह रहे हैं मनोसामाजिक कारकों से। फिर लिखा है अनुवांशिक रचना से, ये लिखा है वातावरणीय अभिप्रेरणा से, और लिखा है बा और शा दोनों। दोस्तों हमारे जो आपने सुना होगा एक कथन अक्सर लोग कहते हैं, होनहार बीरवान के हो चिकने पात, यानी माँ बाप अगर बुद्धिमान हैं, माँ बाप अगर प्रतिभाशाली हैं तो बहुत ज़्यादा संभावना रहेगी उनके बच्चे भी प्रतिभाशाली रहेंगे। यानी कहने का मतलब यहाँ पर हम देखेंगे तो अनुवांशिकता के जो गुण हैं वो आगे ट्रांसफ़र होते हैं बच्चों में। फिर लिखा है वातावरणीय प्रेरणा, यानी हमारा जो वातावरण का प्रभाव पड़ता है, ये किसने कहा था? ये कहा था हमारा जेबी वाटसन ने। उन्होंने कहा जैसे वातावरण में हम रखते हैं तो बच्चा वैसा हो जाता है। तो आपका आंसर क्या निकल के आया? आंसर निकल के आया कि बा और सा दोनों, यानी हमारा आंसर है ये वाला, बा और सा दोनों का जब संयोजन होता है तो क्या होता है, हमारे बच्चे प्रतिभाशाली होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 83 की ओर। और क्वेश्चन नंबर हमारा जो 83 है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू नहीं होता है। किन पर लागू नहीं होता है? अरे पढ़ने के लिए तो बनाया है तो सारे बच्चे पढ़ेंगे। अब आपको बता दें, यानी 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं, 6 से 14 वर्ष के बच्चे हैं, सभी पर लागू होता है। 6 से 14 वर्ष के सभी पर। तो 6 से 14 वर्ष के अगर निःशक्त हैं इन पर भी लागू हो गया। 6 से 14 वर्ष के ये हैं, इन पर लागू हो गया। 6 से 14 वर्ष के वे हैं जो नियमित रूप से उपस्थित नहीं रह पाते हैं या रहते हैं, उन पर भी लागू होता है। तो किस पर नहीं होता है? 14 से 18 वर्ष के बच्चों पर लागू नहीं होता, यानी आंसर हमारा ये वाला होगा, इन पर लागू नहीं होता है। ठीक है, 14 वर्ष से बच्चे यानी 6 से 14 वर्ष के बच्चे जो हैं उन सभी पर लागू होता है। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की ओर। दोस्तों आप हमें इन्हें क्वेश्चन करने के बाद जरूर बताइएगा कि यहाँ पे कितने सही हुए। क्वेश्चन नंबर 84 है, आप अनपढ़ माता-पिता के बच्चों को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं। आप अनपढ़ माता-पिता के, यानी जिनके घर में कोई पढ़ा लिखा नहीं है, यानी प्रथम पीढ़ी के अधिगमकर्ता। अगर आप विशिष्ट बच्चे पढ़ेंगे तो वहाँ पर एक जो पॉइंट पढ़ेंगे, प्रथम पीढ़ी के अधिगमकर्ता, यानी जिनकी पीढ़ी में कोई पढ़ा लिखा नहीं है तो ऐसे बच्चों को हम लोग प्रथम पीढ़ी के अधिगमकर्ता कहते हैं। और दोस्तों ये जो बच्चे होते हैं ये कैसे होते हैं, ये हमारे विशिष्ट बच्चे भी कहलाते हैं। अब ये कह रहे हैं कि इन बच्चों को हम अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं, ठीक है, तो उन्हें अंग्रेजी कैसे सिखाएंगे? तो यहाँ पे लिखा है आप बच्चे से अंग्रेजी में बात करेंगे। अरे भैया वो जानता ही नहीं है तो अंग्रेजी में बात कैसे करेंगे? आप बच्चे को अंग्रेजी भाषा बोलने मजबूर करेंगे। अरे अगर आप मजबूर करेंगे तो इसका मतलब आप बाहरी दंड दे रहे हैं उसको, यानी बाहरी प्रेरणा तो स्वीकार की नहीं जाती है, मजबूर करना तो है ही नहीं, बच्चा पढ़ेगा ही नहीं, ठीक है, तो ये तो गलत हो जाएगा। आप बच्चे को मातृभाषा में बोलने से रोकेंगे, ये तो कभी नहीं हो सकता। आप रोकेंगे तो फिर बोलेगा कौन सी भाषा, क्योंकि बच्चा है मातृभाषा ही सीखा हुआ है। यहाँ पर लिखा है आप उस आप उसे माध्यम भाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे। अरे आप क्या करेंगे, हम सब लोग सीखते हैं। आप देखेंगे हम लोग जब अंग्रेजी पढ़ते हैं तो हमारे जो मास्टर होते हैं, अगर हम हिंदी भाषी हैं तो उसका अनुवाद करके हम लोगों को हिंदी में सिखाते हुए चलते हैं। यानी हम जिस भाषा को जानते हैं हम अंग्रेजी को उसी माध्यम से सीख लेते हैं। ठीक है, आई बात समझ में? जैसे हम उर्दू सीख रहे हैं तो हम पूछते हैं अलिफ, अलिफ मीन्स क्या होता है, तो कहते हैं अलिफ, जैसे आप लोग, हम लोगों में आ बना होता है वैसे ही ये अलिफ होता है। ठीक है, आई बात समझ? तो वहाँ पर क्या है, हम लोग जिस भाषा को समझ रहे होते हैं उसी को आधार बना लेते हैं सीखने के लिए। तो ये कौन सा आंसर होगा हमारा? ठीक है, ये होगा आप उसे माध्यम भाषा की सहायता से सिखाएंगे, यानी बच्चा जो भाषा जानता है उस भाषा को आधार बनाएंगे और उसको अंग्रेजी सिखाना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो ये वाले हमारे जो तीन ऑप्शन थे, ये वाले, ये ऑप्शन गलत है, ये नहीं होंगे, ये वाला ऑप्शन होगा। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, लिखा है विशेष आवश्यकता, विशेष आवश्यकता विशिष्ट आवश्यकता कह सकते हैं, वाले बच्चों की शिक्षा होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? ठीक है, क्या लिखा है, अन्य सामान्य बालकों के साथ। फिर लिखा है विशेष विद्यालयों में विशेष बालकों के लिए विकसित पद्धतियों के द्वारा। फिर लिखा है विशेष विद्यालय में, और फिर लिखा है विशेष विद्यालय में विशेष बालकों के साथ। लिखिए दोस्तों, एक बात मैं बता दूं, यहाँ पर हर जगह विशेष विशेष विशेष। आपने अगर पढ़ा होगा कि समावेशी शिक्षा, क्या पढ़ा है? समावेशी शिक्षा। अगर आपने समावेशी का नाम आपको नहीं ध्यान है तो समेकित एक ही बात है, समेकित ये वाला आजकल अपनाया जा रहा है, यानी इसमें हमारा विशिष्ट बच्चा भी बैठेगा और सामान्य भी बैठेगा। तो आंसर हमारा कौन सा निकला? अन्य बालकों के साथ, यानी अन्य सामान्य बालकों के साथ मिलजुल कर उनको पढ़ाइए। समेकित शिक्षा में क्या होता है, सामान्य बच्चे भी बैठेंगे और हमारे विशिष्ट बच्चे भी बैठेंगे, और विशिष्ट बच्चों को क्या होगा, इनको वैसा परिवेश भी दिया जाएगा जैसा ये चाहते हैं। आई बात समझ में? तो यहाँ पर ये जो तीन ऑप्शन है कि उनके लिए विशिष्ट विद्यालय में विशिष्ट बालकों के लिए विकसित पद्धतियों के अनुसार, तो ये वाले जो आंसर होंगे हमारे तीनों ये गलत होंगे और हमारा ये वाला सही रहने वाला है। ठीक है, चलिए फिर आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 86 है, ये लिखा है विशेष शिक्षा संबंधित है, यानी विशेष शिक्षा है, विशिष्ट शिक्षा किससे संबंधित है। यहाँ पर क्या लिखा है, मेधावी विद्यार्थी के लिए शिक्षा से। फिर लिखा है कम योग्य विद्यार्थियों के शैक्षिक कार्यक्रम से। फिर इसमें लिखा है सी वाला पॉइंट है अध्यापकों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम से, और इसमें लिखा है पिछड़ी बुद्धि के विद्यार्थियों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम से। ठीक है, तो दोस्तों इसका आंसर रहने वाला है कम योग्य विद्यार्थियों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम से। अब हम आपको बताएं, थोड़ा ऐसे सुनिए कि हमारे जो विशिष्ट विशेष शिक्षा होती है, यानी विशिष्ट आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं, हम उन्हें ऐसा समझते हैं कि जो सामान्य है और सामान्य से जो भिन्न है, भिन्न हैं, तो ये हमारे कैसे कहलाते हैं? ये हमारे विशिष्ट बच्चे कहलाते हैं। ठीक है, और विशेष शिक्षा का संबंध किनसे है? ये हमारे कम योग्य विद्यार्थियों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम से है, यानी ऐसी शिक्षा जिसमें हमारे जो कम योग्य विद्यार्थी हैं, यानी जो पढ़ने में पिछड़े हैं या मंदबुद्धि के हैं, तो उनके लिए जो होगा, ठीक है, शैक्षिक कार्यक्रम होगा, तो ये हमारा विशेष शिक्षा का रहेगा। ठीक है, तो ये विशेष शिक्षा उन्हीं बच्चों के लिए है। आप कहेंगे सर ये वाली गलत किए हुए हैं, यहाँ पर थोड़ा सा समझने वाली बात है और यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन वाली बात भी है। आप देखेंगे जब हम आपसे कह रहे हैं सामा, सामान्य से भिन्न होंगे, तब आपके दिमाग में एक बात आएगी, सर सामान्य से भिन्न वो भी होंगे, यानी जैसे हम मानसिक रूप से भिन्न की बात करते हैं, ठीक है, ये मानसिक रूप से भिन्न की बात करते हैं, तो मानसिक रूप से भिन्न तो वो भी होंगे जो पढ़ने में कमज़ोर हैं, ठीक है, और मानसिक रूप से भिन्न वो भी होंगे जो पढ़ने में बहुत तेज हैं, जिनको हम लोग उत्कृष्ट बुद्धि का बोलते हैं। अब दोस्तों सामान्य से भिन्न तेज वाले भी हो गए, सामान्य से भिन्न कमज़ोर वाले भी हो गए। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, विशिष्ट बच्चे तो सभी हो गए, ठीक, लेकिन हम लोग जाएंगे यहाँ पर कम योग्य यानी कमज़ोर बच्चों के साथ, और विशेष कार्यक्रम उन्हीं के लिए बनाया जाता है, शैक्षिक कार्यक्रम की व्यवस्था बनाई जाती है और उन्हें पढ़ाया जाता है, जिससे कि हमारे जो कमज़ोर बच्चे हैं वो भी सीख जाएं। ठीक है, अब हम चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 87 की ओर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो 87 है, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता है, यह विशेषता क्या है? यानी वह बच्चा जो समस्या को, समस्या के अर्थ को भी जान ले, यानी समस्या को जान ले, ठीक है, और वातावरण के दोष को भी जाने, कमियों को भी जाने और रिक्तियों के प्रति सजग रहे। रिक्तियों के प्रति यानी जब कभी हमारे सामने कोई संकट की घड़ी आ जाए या कोई कोई परेशानी आ जाए, हम उसमें अपने आप में तालमेल बिठा लें और उसके अनुसार ढल जाएं। ठीक है, उस समस्या को, उस समस्या का हल निकाल लें। अब दोस्तों वो कौन से बच्चे होते हैं? ये कह रहे हैं प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं। ठीक है, ये कह रहे हैं क्या प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं या सामान्य बच्चे होते हैं या सृजनात्मक होते हैं या सभी बालकों की। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये सारे गुण यानी समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, यानी समस्या आए तो उसका अर्थ जान लें, यानी उसको समझ लें क्या समस्या है। वातावरण के दोष, वातावरण में क्या दोष है, यानी हमारे आसपास जो वातावरण है और कमियां क्या हैं और रिक्तियां क्या हैं, यानी कौन-कौन सी कमियां हैं और उनके प्रति सजग हो जाएं, यानी दो जो कठिन कठिन समय आने वाला है उसके प्रति आप कहने का मतलब उसका सामना करने के लिए खुद को पहले से तैयार कर लें, तो वो कौन से बच्चे होते हैं। आप कहेंगे यहाँ पर कन्फ्यूजन जो बैठेगा आपके अंदर वो प्रतिभाशाली बच्चे और सृजनात्मक बच्चों में बैठेगा। एक बात ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पर मैं बता दूं, जो प्रतिभाशाली होते हैं, जो प्रतिभाशाली होते हैं, ठीक है, तो वो कौन से होते हैं दोस्तों? प्रतिभाशाली वो होते हैं जिनका आईक्यू लेवल 140 से एबव हो।
आईक्यू लेवल। अब दोस्तों मैं बता दूं, आईक्यू लेवल जरूरी नहीं है सारे क्षेत्रों में अलग हो। अगर उसका मैथमेटिक्स में आईक्यू लेवल अलग अ, अ, अच्छा है तो मैथमेटिक्स में वो प्रतिभाशाली कहलाएगा कहलाएगा। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि प्रतिभाशालिता का संबंध किसी एक क्षेत्र विशेष से हो सकता है, अन्य से भी हो सकता है, लेकिन सृजनात्मकता जो होती है वो हमारे सभी क्षेत्रों में होगी, यानी सभी क्षेत्रों में झलकेगी। ठीक है, ये जो सभी क्षेत्रों में सृजनात्मकता झलकेगी। अब आप समझ गए, तो हमारे जो आसपास का वातावरण भी देखना है और किन किन और भी कोई समस्या उसके प्रति भी हम लोग, ठीक है, सजग हैं। तो यो सारी जो चीज़ें होती हैं, वो सारी क्वालिटीज़ जो होती हैं वो सृजनात्मक बच्चों में होती हैं। यहाँ पर एक लाइन अगर हम कहें कि सृजनात्मक बच्चे प्रतिभाशाली होते हैं, परंतु सभी प्रतिभाशाली बच्चे सृजनात्मक नहीं होते। ठीक है, अब आप देखिए, ये सभी प्रतिभा सभी सृजनात्मक बच्चे प्रतिभाशाली होंगे, यानी सभी सृजनात्मक बच्चे प्रतिभाशाली होंगे, लेकिन सभी प्रतिभाशाली बच्चे सृजनात्मक हों ये जरूरी नहीं है। ठीक है, अब आप देखिए सृजनात्मक, फिर मैं कह रहा हूँ सृजनात्मक कौन होते हैं? सृजनात्मक वो होते हैं जो हर अपने कार्य को नए ढंग से करते हैं, अपने नए तरीके से करते हैं। ठीक है, वो कभी किसी की नकल नहीं करते। अगर किसी का कार्य देखा भी है कि ऐसे हो रहा है तो देख तो रहे हैं कि ऐसे हो रहा है, लेकिन उसको अगर अपने आप भी करेंगे तो उनके कार्य करने का जो तरीका है, ठीक है, वो उनका खुद का अपना अलग ही होगा। आप इस चीज़ को नोट करना। ठीक है, कार्य करने का ढंग अलग, उनके चाल ढाल में जो है वो झलक जाएगा, उनके कार्य करने के तरीकों में दिख जाएगा, यानी कुछ नए ढंग से, कुछ अलग ढंग से करते हैं और वो सृजनशील बच्चे कहलाते हैं। आजकल की जो शिक्षा इच्छा है वो बच्चों को सृजनशील बनाने पर बल देती है। ठीक है, तो हमारा आंसर कौन सा होगा दोस्तों? फिर मैं बता दे रहा हूँ, हमारा आंसर होगा सृजनशील बालकों की। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 88 की ओर। क्वेश्चन नंबर 88 है, निम्न में से कौन सी अक्षमता केवल जन्मजात होती है? वह कौन सी अक्षमता है जो जन्मजात होगी? जो जन्मजात होगी। दोस्तों अगर आप कहेंगे सर कहीं बच्चे का जन्म हुआ है, वो दृष्टि दोष उसके अंदर था या श्रवण दोष था, मूक बधिर था, तो सामान्यतः ये चीज़ें जो होती हैं ये जन्मजात नहीं होती हैं, लेकिन मानसिक रूप से जो मंद बुद्धि होगा ये जन्मजात, अधिकतर देखा जाए तो जन्मजात ही बच्चे मंदबुद्धि पाए जाते हैं, वो जन्मजात होते हैं। मूक बधिर बच्चे कुछ डैमेज होने से, चोट लगने से भी हो सकता है, श्रवणबाधित हैं जो सुन नहीं पाते हैं वो चोट लगने से हो सकता है, दृष्टिबाधित भी कहीं से कुछ उनको प्रॉब्लम हो जाती है, चोट लग जाती है, या कुछ कहने का मतलब कोई ऐसी घटना उनके साथ घट जाती है जिससे कि दृष्टि उनकी चली जाती है। हालांकि जो मंदबुद्धि बच्चे हैं वो जन्मजात होती है, जो अक्षमता है वो जन्मजात होती है। आप कहेंगे सर क्या मंदबुद्धि बाद में नहीं हो सकते? हाँ, चोट लगने से मंदबुद्धि नहीं हो सकती, लेकिन ऐसा हो सकता है कि उनकी यादाश्त चली जाए। ठीक है, मंदबुद्धि ठीक है, मानसिक रूप से मंद ऐसा तो संभवता नहीं होता है, लेकिन मंद बुद्धि बच्चे जन्मजात ही होते हैं, ये है। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 88 की ओर, 89 की ओर। और क्वेश्चन नंबर 89 है हमारा, मंद अधिगमकर्ता जिनकी शैक्षिक उपलब्धि सामान्य से कम रह जाती है वो क्या कहलाते हैं? वो क्या कहलाते हैं दोस्तों? वो कहलाते हैं हमारे, यानी क्या लिखा है, सामान्य से कम, सामान्य से कम। तो इसका आंसर कौन सा रहने वाला है दोस्तों? हमने बताया था सामान्य से जो कम है, सामान्य से कम होंगे तो वो कौन से होंगे? पिछड़े बालक होंगे। सामान्य से जो कम होंगे वो पिछड़े होंगे। अभी हम पढ़ के आए थे 80 से 90 आईक्यू वाले, और सामान्य कौन से होते हैं? 90 से 110 आईक्यू वाले। तो हमारा आंसर कौन से रहने वाला है? पिछड़े बालक। पिछड़े बालक कौन होते हैं? जिनकी कहने का मतलब है जो हमारी शैक्षिक उपलब्धि है वो उनकी कैसी रहने वाली है? वो सामान्य से कम होगी, वो हमारे पिछड़े बालक होंगे। ठीक है, अब हमारा क्वेश्चन नंबर है दोस्तों 90 और क्वेश्चन नंबर 90 हम लोग देखते हैं, निम्न में से कौन सी इकाई का उपयोग सुनने की क्षमता के लिए जांचने के लिए किया जाता है? यानी सुनना, ठीक है। अब कहने का मतलब ये कह रहे हैं जो हम लोग वॉल्यूम मापते हैं यानी शोर मापते हैं, वो किससे मापते हैं? तो वो दोस्तों हम लोग मापते हैं डेसीबल से। तो हमारा आंसर हो जाएगा कौन सा? डेसीबल। दोस्तों हमारे साथ पढ़कर आपको कैसा लगा हमें ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइएगा। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा देंगे, जिससे कि जो भी वीडियो अपलोड होंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। आज का लेक्चर अब यहीं समाप्त करते हैं। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।